नमस्कार दोस्तों, नाइंसाफी बेटे के साथ हुई, बगावत पिता ने कर दी। सजा के तौर पर तबादला आईपीएस अफसर बेटे का हुआ। ऐलान पिता ने कर दिया कि अब मैं इस इलाके से बीजेपी को जीतने नहीं दूंगा। मामला UP का है, इसलिए यहां योगी जी की तस्वीर भी लगी है और साथ में उस आईपीएस अफसर का, जिसके तबादले के बाद, या कहें लगातार तबादले के बाद और आखिरी तबादले के बाद पिता के सब्र का पैमाना छलका। क्या है मामला, विस्तार से आपको बताते हैं। परिचय के तौर पर इनका नाम लिख दें, शायद आप जान भी चुके होंगे, हाल में इनका नाम आपने सुना होगा। इनका नाम है प्रभाकर चौधरी। ये आईपीएस अधिकारी हैं UP काडर के। ये इनके पिता हैं पारस नाथ चौधरी। ये रिटायर्ड अध्यापक हैं। तो एक पिता के सब्र का पैमाना क्यों छलक गया जो कह दे कि मैं आपको आज बता देता हूं कि इस इलाके में मैं बीजेपी को जीतने नहीं दूंगा। कोई वजह है और वो वजह बड़ी है, इसलिए विस्तार से आपको सुनना समझना जरूरी है। अंबेडकर नगर के रहने वाले हैं। अब आते हैं, पहले सुनिए कि पिता ने, नाराज पिता ने, एक आईपीएस अफसर प्रभाकर चौधरी के नाराज पिता ने क्या कहा है, और फिर आगे विस्तार से। पहले सुनिए, आज तक का डिजिटल प्लेटफॉर्म है UP तक, उसके हवाले से।
और आगे आपसे भी बता रहा हूँ कि मैं बीजेपी का बहुत बड़ा <clears throat> पदाधिकारी था, मैंने बहुत पदों पर था, लेकिन आप लोगों के सामने तय करता हूँ कि अब आज इसे मैंने तय कर लिया है कि अब बीजेपी को के खिलाफ ही रहूँगा। और बहुत बड़ा तो नहीं हूँ, लेकिन दस बीस गांव में इतना ज़रूर है कि बीजेपी को जीतने नहीं दूंगा। मतलब ये हमारा
ये आपकी नाराज़गी है।
ये बहुत अहम बात कह दी आईपीएस अधिकारी प्रभाकर चौधरी के पिता पारसनाथ कि मैं आसपास के इलाकों में बीजेपी को जीतने नहीं दूंगा, ये मैंने तय कर लिया। साथ में ये कि बीजेपी से मेरा पुराना नाता रहा है। पता चला कि 40 सालों से इनका रिश्ता रहा है बीजेपी और संघ से, लेकिन अब इतने नाराज हो गए बार बार बेटे के तबादले की वजह से कि इन्होंने ऐसा ऐलान किया। आगे मैं बताता हूं विस्तार से कि हुआ क्या और ताजा मामला क्या है। वैसे संक्षिप्त में आपको बता दें कि प्रभाकर चौधरी UP काडर के वो आईपीएस अधिकारी हैं जिनका बीते 8 सालों में 18 बार ट्रांसफर हुआ। बीते 8 साल में 15 जिलों के कप्तान रहे, लेकिन कोई जिला ऐसा नहीं जहां 2 महीने, 4 महीने, 6 महीने से ज्यादा रहे। एकमात्र मेरठ इनकी पोस्टिंग रही जहां 1 साल रहे। आखिरी तबादला बरेली से हुआ 4 महीने के भीतर। तबादला क्यों हुआ, इसी को सुनिए और इसी से समझिए कि एक पिता आखिर ऐसा बोलने को क्यों मजबूर हुआ कि मैं 40 साल तक बीजेपी और संघ से मेरा रिश्ता रहा है, लेकिन अब अपने इलाके में जीतने नहीं दूंगा। जीतना ना जीतना, वो क्या कर पाएंगे ना कर पाएंगे बाद की बात है। पहले ये कि UP में योगी के राज में एक आई आईपीएस अफसर के साथ ऐसा क्यों हुआ कि बीजेपी से जुड़ा एक पिता इस तरह से बौखला गया है या उनके सब्र का पैमाना टूटा है। तस्वीरें शायद मैंने पहले भी आपको दिखाई थी। बरेली का मामला है। 30 जुलाई वो तारीख थी जब कांवड़ियों के एक जत्थे ने डीजे गाजे बाजे शोर शराबे के साथ, गाड़ियों के साथ यह तय किया कि हमको एक खास रूट पर जाना है। उस रूट पर जो पहले से तयशुदा रूट का हिस्सा नहीं था, या उस रूट पर जिस रूट पर जाने की अनुमति नहीं थी, क्योंकि कांवड़ियों का जो जत्था जाता है उसका रूट तय होता है प्रशासन की तरफ से। यह जत्था डीजे के शोर के साथ, हंगामे के साथ उस रूट पर जाना चाहता था जिस रूट पर मुसलमानों की सघन आबादी थी, मस्जिद थी। पुलिस ने समझाने बुझाने की कोशिश की। घंटों की समझाने बुझाने की कोशिशों के बाद कांवड़िए जिद पर अड़े रहे कि हमें जाना तो इधर ही है। तब एसएसपी ने कमान संभाली। एसएसपी प्रभाकर चौधरी ने पूरी फोर्स लगाई और उसके बाद तय किया कि कांवड़ियों की मंशा अगर कुछ और है तो हम उनकी मन, मंशा को, उनके मंसूबे को कामयाब नहीं होने देंगे। एसएसपी को जानकारी यह भी मिली कि कांवड़ियों की उस भीड़ में कुछ के पास असलहे भी थे, कुछ नशे में भी थे, उनके इरादे ठीक नहीं थे। और अगर एसएसपी ने अपनी ड्यूटी नहीं निभाई होती, वर्दी का जो फर्ज है वो नहीं निभाया होता, तो पता नहीं 4 घंटे 6 घंटे बाद क्या होता। जब कांवड़ियों का ये जत्था शोर शराबे के साथ, उसमें कोई हथियार वाला भी था, कोई नशे में था, किसी खास मकसद से था, हो सकता है दंगा होता, हो सकता है कुछ मौतें हो जाती, हो सकता है हिंसक झड़पों से कुछ शहर में ऐसा तनाव हो जाता जिसका असर कई दिनों तक रहता। लेकिन ऐसे पुलिस कप्तान ने मौके पर तय किया, एसएसपी ने, कि हम वो नहीं होने देंगे जो वो कांवड़िए चाहते हैं। और उसके बाद क्या हुआ? ट्रांसफर 4 घंटे के भीतर। एसएसपी ने क्या कहा था, यह आखिरी बयान है बरेली के एसएसपी के तौर पर मौका वारदात पर, जहां कांवड़ियों का यह जत्था है जिसे रोककर पुलिस ने बल प्रयोग करके वहां से भगाया, वहां से हटाया, उन्हें उस रास्ते से नहीं जाने दिया।
उस मौके पर एसएसपी का ये आखिरी बयान। इस बयान के बाद चार घंटे के भीतर उन्हें ट्रांसफर का ऑर्डर मिला पीएसी में लखनऊ में। चार घंटे के भीतर तीस तारीख का की घटना है। आप इस वीडियो को सुनिए और उसके बाद एक बयान इनके पिता का और, जो बता रहे हैं कि इनका बार बार ट्रांसफर क्यों होता है, और कुछ और बातें बताऊंगा कि इनके ट्रांसफर कितनी बार क्यों हुए, कहां कहां से हुए और कैसे ये आईपीएस बने, कुछ और जानकारी जो उनके पिता के इंटरव्यू से और जगह से मिली। सुनिए जरा, ये तस्वीर देखिए। ऐसे कांवड़ियों को वहां से हटाया गया था, जो कांवड़िए गाड़ी लेकर ट्रक पर डीजे और जो बड़े बड़े साउंड बॉक्स स्पीकर के साथ उस रास्ते पर जाना चाह रहे थे। पुलिस ने उन्हें पहले समझाया, नहीं माने तो बल प्रयोग किया और उन्हें से भागने को, यहां से वहां से हटने को मजबूर किया गया। और ये देखिए नारेबाजी हो रही है पुलिस की मौजूदगी में, कोई सुनने समझने को तैयार नहीं था और वहां से हटने को तैयार नहीं थे, क्योंकि इन्हें लग रहा था कि UP में योगी की सत्ता है। मुख्यमंत्री जब खुद ही हेलीकॉप्टर से फूल बरसाते हैं, सूबे के बड़े बड़े अधिकारी जब फूल बरसाते हैं, डीजे, डीजे और कांवड़ियों, डीजे के साथ जाने वाले कांवड़ियों के जत्थे को पूरे शहर के लोग, इलाके के लोग उनका अभिनंदन करते हैं, एसएसपी और अधिकारी पैर धोकर उनका सम्मान करते हैं, उनके सामने दंडवत होते हैं, तो एक एसएसपी की क्या औकात कि हमें नहीं जाने देगा, हम तो वहीं से जाएंगे। लेकिन एसएसपी ने दिखा दिया कि अगर वो ड्यूटी पर हो, अगर वो ड्यूटी के प्रति पाबंद हो, अगर वो वर्दी के प्रति जवाबदेह हो, तो क्या कर सकता है। वही इस एसएसपी ने किया। लेकिन उसके बाद ऐसे एसएसपी के साथ सरकार क्या कर सकती है, वो सरकार ने किया। तो पहले एसएसपी साहब को सुनिए और आगे कुछ और बात, जैसा कि मैंने कहा सुनिए, वीडियो मैंने पहले भी दिखाया, लेकिन फिर से ताकि सनद रहे। ये तीस जुलाई का
ये सुबह से यहाँ पे समझाया जा रहा था कि गैर परंपरागत है ये जुलूस, इसको ना निकाला जाए क्योंकि आगे जो है वो दूसरे वर्ग की आबादी पड़ती है और एक ईगो का लोगों ने माहौल बना लिया। फिर भी हम लोग आए, समझाते रहे और अंत में दूसरे पक्ष से हम लोगों ने सहमति भी बना ली इनके कहने पे। और जब फिर दोबारा बात करने आए तो कुछ खुराफाती लोग उसमें आकर के शामिल हो गए। ऐसी भी आशंका कि दो चार लोग उसमें दारू पी के आ गए और फिर ये ज़बरदस्ती ले जाने की कोशिश करने लगे और ये लगा कि इससे शांति भंग हो सकती है और ये गैर परंपरागत तरीके से अगर निकलेगा तो फिर आगे के लिए भी और भी समस्याएं आएंगी। काफ़ी समझाया गया, लगभग चार घंटे लोग नहीं माने। उसके बाद फिर ये एग्रेसिव होने लगे, पीछे डीजे करके बहुत ही अभद्रता और सारी चीज़ें करना शुरू कर दिए और उसमें जो है आ, किसी ने कुछ ऐसा भी प्रतीत हो रहा है कि इनके पास कुछ अवैध वेपन भी थे, कट्टा भी था किसी के पास, ऐसी सूचना मिली। उसके बाद ये निर्णय लिया गया और इन पर हल्का बल प्रयोग करके भीड़ को डिस्पर्स कर दिया गया। हम इसमें कठोर धाराओं में मुकदमा लिख रहे हैं कि गैर परंपरागत तरीके से माहौल को ख़राब करने के लिए इस तरह का प्रयास किया गया है। अभी सारे जगहों पे शांति है, हमारी पुलिस जो है वो पेट्रोलिंग कर रही है और जो भी लोग इसमें हैं, जो लोग इस।
आपने सुन लिया कि कुछ ऐसे लोग, उपद्रवी लोग कांवड़ियों की भीड़ में शामिल हो गए। उनके पास एसएसपी को जानकारी मिली कि उनके पास कट्टे भी थे, नशे में थे और जबरदस्ती पुलिस के रोकने समझाने के बाद उसी रूट से ले जाना चाह रहे थे जिस रूट से जाने की अनुमति नहीं थी। इसका मतलब उनकी मंशा कुछ और थी, एसएसपी का रहे। मुकदमा दर्ज हुआ, केस दर्ज हुआ, कुछ लोगों की को चिन्हित किया गया, कुछ की पहचान की गई, लेकिन वो कांवड़िए थे। तो ऊपर बैठे लोगों को यह लगा कि कांवड़ियों के खिलाफ एक एसएसपी ऐसी कार्रवाई कैसे कर सकता है। चार घंटे में इनका ट्रांसफर हुआ। बाद में खबर ये आई कुछ वेबसाइट के हवाले से कि एसएसपी प्रभाकर चौधरी खुद ही बहुत दिन से पीएससी में तैनाती चाहते थे, एसएसपी पद से हटना चाहते थे। उन्होंने स्वेच्छा से ये ट्रांसफर चुना और उन्होंने शुक्रिया भी अदा किया कुछ अधिकारियों से कि आपने मेरा ट्रांसफर कर दिया। लेकिन किसी को भी लगेगा कि चार घंटे के भीतर कैसे ट्रांसफर होगा, जब वो एसएसपी ये भी कह रहा है कि सोमवार को हम सख्त कार्रवाई करेंगे, केस दर्ज करेंगे कुछ लोगों के खिलाफ, ये भी करें, रविवार को यह कह रहे हो चार घंटे में ट्रांसफर, सोमवार तो रहे नहीं वो। तो ये भी प्लांट करने की कोशिश हुई एसएसपी के हवाले से। पोल तो पिता ने खोल दी। पिता ने और क्या कहा ट्रांसफर के बारे में, प्रभाकर चौधरी के ट्रांसफर के बारे में, और इस देश में ईमानदार ड्यूटी के प्रति पाबंद अधिकारियों के साथ क्या होता है, अशोक खेमका का इसलिए जिक्र होता है, हरियाणा काडर के आईएएस अधिकारी।
अच्छा, <clears throat> सबसे मुख्य कारण ईमानदारी। ईमानदारी के कारण से ही उनका जो है हर बार ट्रांसफ़र होता है, क्योंकि वो नेताओं से दूरी बनाए रहे, नेताओं की बात को मानते नहीं हैं, क्योंकि नेता गलत काम करवाना चाहते हैं तो उस पर वो बिल्कुल ना, नाराज़ रहते हैं। तो नेता और जो और बीजेपी पार्टी की जो और अन्य लोग हैं वो सब नाराज़ होकर के इनका ट्रांसफ़र जो है दो महीना तीन महीने करवा दिया करते हैं। लेकिन
देखिए, उन्होंने कहा, पारसनाथ चौधरी ने, आईपीएस अधिकारी प्रभाकर चौधरी के पिता ने, कि वो ईमानदार हैं, वो गलत काम नहीं करते हैं, बहुत सारे लोग बीजेपी के लोग भी उनसे कुछ काम कराना चाहते हैं और इसलिए उनका तुरंत तुरंत ट्रांसफर हो जाता है। ये साफ उनके पिता का है और इसलिए बार बार उनका ट्रांसफर हुआ।
होना चाहते हैं तो उस पर वो बिल्कुल ना, नाराज़ रहते हैं। तो नेता और जो और बीजेपी पार्टी की जो और अन्य लोग हैं वो सब नाराज़ होकर के इनका ट्रांसफ़र जो है दो महीना तीन महीने करवा दिया करते हैं। लेकिन अब उनकी एक हैबिट भी बन गई है, क्योंकि आठ साल नौ साल के अंदर अंदर उनका इतना ट्रांसफ़र हुआ, अब उनकी एक आदत बन गई कि वो ज़िले में चार या छः महीना रहने के बाद वो खुद ही ऊब जाते हैं।
तो इन्होंने कहा, उनके पिता ने, ये न्यूज़ तक UP तक के हवाले से बता रहा हूँ, उन्होंने कहा वो नेताओं का काम नहीं करते, नेता नाराज़ रहते हैं, बीजेपी के लोग भी नाराज़ रहते हैं, दो तीन महीने में उनका ट्रांसफ़र करा देते हैं। ये प्रभाकर चौधरी के पिता पारसनाथ चौधरी ने कहा। अब इसी से समझिए कि पारसनाथ चौधरी के गुस्से की अगर वजह है तो वो वजह उनके बेटे को बार बार ट्रांसफर के नाम पर परेशान करने के लिए है। इसलिए है कि उनके बेटे को उन्हें लगता है कि वो ड्यूटी के प्रति पाबंदी जताते हैं या पाबंद रहते हैं, इसलिए उन्हें सजा के तौर पर पनिशमेंट पोस्टिंग हर बार होती है। चार महीने, दो महीने, तीन महीने में उनका तबादला किया जाता है। अब उस पिता का यह कहना जिसका रिश्ता 40 साल से बीजेपी और आरएसएस है, से है, बहुत मायने रखता है। नाम लेकर कह रहे हैं कि बीजेपी पार्टी के नेता दो चार महीने में उनका ट्रांसफर करा देते हैं। ये योगी राज। और उसके बाद जो मैंने थोड़ी इनके इनकी जानकारी देखी कैसे कैसे ट्रांसफ़र होता रहा है, तो एक तो 2010 बैच के आईपीएस अधिकारी हैं, UP के अंबेडकर नगर ज़िले के रहने वाले हैं। पिता का बयान सुना, उसमें उन्होंने बताया कि शुरू से ही इच्छा थी यूपीएससी करने की। सरस्वती शिशु मंदिर मंदिर में इन्होंने प्राथमिक शिक्षा प्राप्त की, इलाहाबाद से ग्रेजुएशन किया। 2006-7 में पीसीएस क्वालिफाई किया। रैंकिंग के हिसाब से चाहते तो सी ये एसडीएम बन सकते थे, लेकिन उन्होंने सीओ बनना चुना क्योंकि उन्हें खाकी वर्दी पसंद थी। उससे पहले ये भी बताया कि लेखपाल और टीचर भी रहे थे कुछ दिनों के लिए, और उसके बाद दो बार पीसीएस किया और उसके बाद आईपीएस बने। ये उनके पिता ने उनके बारे में जानकारी दी। और उसके बाद आईपीएस बनने के बाद इनकी 32 बार इनका ट्रांसफर हुआ है तेरह सालों में। तेरह सालों में बत्तीस बार, सरकार कोई भी रही। अगर 2010 बैच के हैं तो उसके पहले आप देख लें मायावती भी रही होंगी दो साल, बीच में पाँच साल akhilesh yadav भी रहे और अभी लगभग छः साल से ज़्यादा yogiadityanath को हो गए। तो लगातार इनका हर सरकार में इनका ट्रांसफर होता रहा, लेकिन अभी आठ साल में पंद्रह जिलों के ये कप्तान बने और आठ साल में अट्ठारह बार ट्रांसफर हुआ, जिसमें छह साल से ज़्यादा साढ़े छह साल yogiadityanath के। अब इनके बारे में जो और ये भी कि yogiadityanath ने इन्हें आम जिम्मेदारी भी दी, ये भी कहना पड़ेगा। बुलंदशहर और सोनभद्र दो ऐसी जगह है जहां जब घटना ऐसी हुई, जो स्थितियां बेकाबू हुई, सोनभद्र में हिंसा हुई थी, दस से ग्यारह लोगों को मौत के घाट उतार दिया गया था, तो इन्हें हेलीकॉप्टर से वहां ज्वाइन करने के लिए भेजा गया था। ऐसे बुलंदशहर में जब बजरंग दल के लोगों ने या हिंदुत्ववादी गिरोह ने सुबोध कुमार सिंह नाम के एक इंस्पेक्टर की हत्या कर दी, वहां हालात खराब हुआ, दंगे जैसी स्थिति हुई, वहां भी हेलीकॉप्टर से इन्हें ज्वाइन करने के लिए भेजा गया और इन्होंने ड्यूटी करते हुए उन तमाम लोगों के खिलाफ मामले दर्ज किए जो हिंदुत्ववादी लोग थे, जो वहां माहौल खराब करना चाहते थे, और उसका खामियाजा भी इन्हें भुगतना पड़ा, क्योंकि लोगों को लग रहा था एसएसपी तो एक धर्म विशेष के लोगों को फंसाएगा, लेकिन एसएसपी ने तय किया कि जिन्होंने सुबोध कुमार की हत्या की, जिन्होंने गोकशी की कहानी बनाकर या गोकशी की आड़ में वहां दंगा फैलाने की कोशिश की, हिंसा की, वो सब अगर एक समुदाय के हिस्सा हैं या एक किसी हिंदुत्ववादी संगठन के हिस्सा हैं, चाहे जो भी है, उनके खिलाफ कार्रवाई की, वहां भी ट्रांसफर हुआ। अब विस्तार से जब मैंने देखा तो आज तक के हवाले से आज तक की वेबसाइट पर दिखा कि जनवरी 2015 में प्रभाकर चौधरी को ललितपुर का एसएसपी बनाया गया और दिसंबर में उनका ट्रांसफर हो गया। उसके बाद उस समय akhilesh yadav की सरकार थी। फिर 16 में चौधरी को देवरिया का कप्तान बनाया गया, वहां सात महीने में ट्रांसफर हो गया, उस समय भी akhilesh yadav की सरकार थी। फिर माफ़ करें, देवरिया में दो महीने ही रहे दरअसल ये। आ, उसके बाद इन्हें फिर सत्रह में प्रभाकर चौधरी UP एटीएस में रहे और सितंबर में, और 24 दिसंबर को इन्हें बिजनौर ज़िले का कप्तान बनाया गया। 24 सितंबर 2017, मार्च 2018 को हटा दिया गया, मतलब छः महीने तब तक योगी आ चुके थे। बिजनौर से ट्रांसफर के तीन दिन बाद मथुरा की कप्तान सौंपी गई, ज़िले की कप्तानी सौंपी गई और उन्होंने मथुरा में अच्छा काम किया, पुरानी लूट की घटनाओं का खुलासा किया, अपराधों पर नकेल कसी, जीरो टॉलरेंस नीति रखी क्राइम को लेकर। लोकल लीडर्स इनके खिलाफ हो गए, बीजेपी लीडर खास तौर से सत्ताधारी दल के, तीन महीने में मथुरा से ट्रांसफर हो गया। फिर इन्हें 30 जून 2018 को सीतापुर का एसएसपी बनाया गया, वहां भी छह महीने पूरे होने से पहले ही दिसंबर 18 में ट्रांसफर हो गया। फिर इन्हें बुलंदशहर भेजा गया, दिसंबर 2018 को वहां एसपी बने और वहां से भी दो महीने बाद फरवरी 2019 में हटा दिया गया, एसपी झांसी भेज दिया गया। एसएसपी और एसपी ऐसे करके ये लगातार पोस्टिंग इन्हें मिली, लेकिन हर जगह इनके साथ ऐसी स्थिति हुई। सोनभद्र का मैंने जिक्र किया, तब ये जीआरपी में थे, लेकिन इन्हें अगस्त 2019 में सोनभद्र का कप्तान बनाया गया। दो महीने बाद सोनभद्र से हटाकर फिर इन्हें वाराणसी भेजा गया, बनारस पीएम की कॉन्स्टिट्यूएंसी। फिर उसके बाद वहां से मुरादाबाद का इन्हें कप्तान बनाया गया, मुरादाबाद में भी नौ महीने रहे। अरे सुन के बड़ा लगता है कि कहीं टिकने नहीं दिया। उसके बाद जून 2021 में एसएसपी मेरठ हुए और मेरठ में इन्होंने शानदार काम किया। ऐसा कहा जाता है कि बहुत सारे ऐसे गिरोह या जो वाहन चोरी वाला एक गैंग, सोतीगंज का इलाका जहां देश भर से वाहन चोरी होकर वहां आते थे, वहां गाड़ियों का को काट कर या उसको डिसमेंटल करके एक धंधा चल रहा था, बड़ा गैंग रैकेट, उसको ख़त्म किया। लेकिन मेरठ में एक साल किसी ढंग से टिके। आगरा में फिर पाँच महीने रहे, नवंबर 2022 में फिर हटा दिया गया, सीतापुर भेजा गया, बरेली भेजा गया, बरेली में भी चार महीने रहे। ये अभी आखिरी इनकी पोस्टिंग बरेली की है जो मैंने आपको बताया। तो ये तो इनकी कहानी है। एक अधिकारी को अगर बार बार ऐसे ट्रांसफर किया जाता है उसकी बजाय, हालांकि अपने आप में इनको लेकर बहुत कहानियां हैं कि कैसे पोस्टिंग जब इनकी हुई थी कानपुर देहात में तो ये चुपचाप जो सरकारी बस है उससे पहुंच गए थे, सीधे जो एसपी के क्वार्टर पर पहुंच गए, वहां जाकर उन्होंने कहा कि मैं ही एसपी हूं, लोग यकीन नहीं कर रहे थे क्योंकि ये जिस तरह से ऑटो से पहुंचे। ऐसी बहुत सारी कहानियां, वो कहानी मैंने पिछले वीडियो में भी बहुत सारी बातें बताई थी। लेकिन जहां भी रहे वहां इन्होंने नेताओं की नहीं सुनी या किसी का दबाव नहीं माना, चाहे वो कोई, कई बार ये भी कहा जाता है कि ऊपरी अधिकारियों के भी दबाव में नहीं आते अगर इन्हें लगता है कि ये काम जो ये कर रहे हैं वाजिब है या ऊपर से इसलिए दबाव बनाया जा रहा है किसी को छोड़ दो या किसी के प्रति फेवर करो। तो ऐसे मामले में कई बार ऊपर के अधिकारियों की भी नहीं सुनते, ऐसा भी कुछ आईपीएस अधिकारी का मानना है। इसलिए इनके जो साहिबान हैं ऊपर, इनके जो बॉसेज हैं, उनमें से भी कुछ लोग नाराज रहते हैं कि यार ये प्रभाकर तो किसी की सुनता नहीं है, अपनी मर्जी का मालिक है, मन मर्जी से काम करता है। तो ये भी इन पर आरोप है। स्थानीय नेता, चूंकि सत्ता बीजेपी की है, 2017 के पहले समाजवादी पार्टी की रही होगी, जो स्थानीय नेता हैं उन्हें लगता है कि हमारी तो सरकार है, ये एसएसपी तो हम ये कहेंगे वो करेगा, ये कहेंगे वो करेगा, इसमें सुनेगा इसमें सुनेगा, सिफारिश और तमाम चीजें उसकी भी नहीं सुनते हैं। तो कुल मिलाकर एक अधिकारी जो रूल बुक के हिसाब से काम करता है, ऐसा लोग कहते हैं, ऑनेस्ट है, ऐसा तमाम लोग कहते हैं, वो अधिकारी कहीं भी दो महीने, चार महीने, छह महीने से ज्यादा टिक नहीं पाया। और उसके बाद जैसा कि मैंने शुरू में बताया कि आठ सालों में पंद्रह जिलों में एसपी और एसएसपी के तौर पर तैनाती और अट्ठारह बार आठ सालों में ट्रांसफर, ये इनका ट्रैक रिकॉर्ड है। और इसलिए उनके पिता ने वो नाराजगी जताई। पिता ने जो पारसनाथ जी हैं उनका बयान मैं देख रहा था आज तक पे, जिसमें उन्होंने बरेली से ट्रांसफर के बारे में जब पूछा गया, उन्होंने कहा कि बरेली में उसने अच्छा काम किया, उनकी ही देखरेख में अगर थोड़ी लापरवाही हो जाती तो कम से कम वहां ऐसी घटना हो जाती, कुछ लोग दस बीस लोग मर सकते थे, मुसल-, मुस्लिम की आबादी थी, उस तरफ से जाते कोई ऐसी स्थिति होती और उसके बाद जो घटना अगर होती उसको कोई रोक नहीं पाता और बीसियों लोग मरते। ये वाजिब बात है, क्योंकि आप अगर कुछ लोग कहेंगे उस रूट से क्यों नहीं जा सकते, बात की नहीं, आप जो स्थितियां उसमें एक तय होता है, क्योंकि उसमें बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं, उत्पाती प्रवृत्ति के लोग, जिनका मकसद ही होता है कुछ ऐसा कर दें जिससे वहां का माहौल खराब हो। तो पुलिस की ड्यूटी होती है कि माहौल खराब ना हो, जो एक रूट बना उस, उस हिसाब से काम हो। उन्होंने ड्यूटी निभाई, दंगे को रोका, या कोई अप्रिय स्थिति ना हो उसे रोका, या दो समुदायों, समुदायों के बीच टकराव होकर उसका तनाव का असर आसपास के जिले में ना फैले उसे रोका। सजा मिल गई चार महीने में। पिता कह रहे हैं कि मेरे ईमानदार बेटे को उसकी ईमानदारी की सजा मिली है। बीजेपी और तमाम नेता जिसकी वो सुनते नहीं है, दो दो चार महीने में ट्रांसफर कर दे, करा देते हैं। अब मैं यहाँ बीजेपी को जीतने नहीं दूंगा। जो आपने बयान सुना कि मैंने तय कर लिया कि बीजेपी के मैं खिलाफ ही रहूंगा, मैं बहुत बड़ा तो नहीं हूं, लेकिन दस बीस गांव में इतना जरूर है कि बीजेपी को जीतने नहीं दूंगा। अंबेडकर नगर जहां के रहने वाले। बहरहाल इससे आप अंदाजा लगाइए कि देश में कोई भी सूबा हो, ईमानदार अधिकारी जो अपने ड्यूटी के प्रति पाबंद हो, दाएं बाएं बहुत सिफारिश या बहुत ऐसे गलत काम ऊपरी दबाव में नहीं करता है, उसे किस किस दौर से गुजरना पड़ता है। ट्रांसफर तो मामूली बात है जिससे अभी ये प्रभाकर गुजर रहा है। देखते हैं अगली तैनाती इनकी कहाँ होगी। फिलहाल इस वीडियो को खत्म करते हैं, फिर मुलाकात होगी किसी और वीडियो में। आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किया है तो अच्छी बात है, नहीं किया है तो करिए, और सब्सक्राइब किया मुमकिन हो ज्वाइन करिए। नमस्कार।